आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मूंग की दाल की एक ऐसी रेसिपी जिसमें ना आपको कटिंग की ज़रूरत है, ना चॉपिंग की, और सब्जी बनेगी आपकी इतनी लाजवाब कि सब वाह वाह कह उठेंगे। आपने ये सब्जी फ्रेंड्स बहुत बार बनाई भी होगी और खाई भी होगी, लेकिन आप एक बार मेरी इस रेसिपी से ये सब्जी ज़रूर ट्राई करें। हेलो फ्रेंड्स, मैं पारुल गोविल स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Govil's Kitchen में। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आपके अपने चैनल Govil's Kitchen को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं मूंग की दाल की अमेजिंग रेसिपी। इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए है एक कप मूंग की दाल। फ्रेंड्स, आप इसकी जगह साबुत मूंग भी ले सकते हैं। इसे मैंने दो घंटे पहले भिगो दिया था। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी भीगी हुई दाल है। इसके थोड़े बहुत छिलके मैंने उतार दिए हैं और ये बहुत अच्छी तरीके से फूल चुकी है। देखिए इस तरीके से ये कट भी रही है। अब हम इसे एक ग्राइंडिंग जार में पीस लेंगे। फ्रेंड्स, पीसते समय आपको ध्यान ये रखना है कि इसमें आपको पानी बहुत कम डालना है, एक या दो चम्मच। अब इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए यहाँ पर मैंने डाली है दो हरी मिर्च और दो इंच अदरक का टुकड़ा। अब मैं इसमें डालूंगी बिल्कुल दो चम्मच के करीब पानी और फ्रेंड इसे मैं पीस लूँगी। इसे का हमें बहुत बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। देखिए हमें इस तरीके से इसका दरदरा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है और इसकी कंसिस्टेंसी भी फ्रेंड्स बिल्कुल सही है। अगर आपकी दाल फ्रेंड्स बाई चांस पतली हो जाती है तो आप इसमें एक टेबल स्पून बेसन का भी मिला सकते हैं। देखिए मैंने दाल को कर लिया है एक बाउल में और तीन से चार चम्मच दाल मैंने ग्राइंडिंग जार में ही छोड़ दी है। फ्रेंड्स, अब मैं बनाऊंगी इसकी ग्रेवी बनाने का आपको एक यूनिक तरीका। इसमें आप डालें दो प्याज, जिन्हें मैंने मोटे मोटे स्लाइसेस में कट कर लिया है। उसी के साथ थोड़ा सा मैं यहाँ पे डालूंगी हरा धनिया और इन्हें पीस लूँगी। फ्रेंड्स, आप देखिएगा इससे इसकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनेगी और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने क्या कभी इस तरीके से ग्रेवी पहले बनाई है। अब हम रखेंगे इसे साइड में और करेंगे अपने आगे रेसिपी की तैयारी। फ्रेंड्स, अब हम दाल में मिलाएंगे कुछ फ्लेवरफुल मसाले जिससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। इसके लिए फ्रेंड्स मैंने सबसे पहले यूज़ की है इसमें हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आप सादा वाली मिर्च ले रहे हैं तो थोड़ी सी कम लीजिएगा। उसी के साथ दो पिंच हम इसमें डालेंगे हल्दी। आप चाहें तो हल्दी अवॉइड भी कर सकते हैं। हल्दी यहाँ पे मैंने सिर्फ कलर को इन्हेंस करने के लिए डाली है। टेस्ट के अनुसार हम इसमें डालेंगे नमक और एक टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। सभी मसाले हमने इसमें अपने डाल दिए हैं। अब हम इसे लगातार एक से दो मिनट तक अच्छे तरीके से एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे, जिससे हमारी दाल हो जाएगी सुपर फ्लफी, जिससे हमारे पकौड़े बनेंगे सुपर सॉफ्ट।
दाल हमारी अच्छी तरीके से फिट चुकी है फ्रेंड्स और ये बहुत ही ज़्यादा फ्लफी हो गई है। आप देख सकते हैं इसमें अच्छे तरीके से एयर भर गई है और एक तरफ मैंने कढ़ाई भी गर्म करने रख दी है थोड़ा सा ऑयल डाल के। अब फ्रेंड्स हम डालेंगे कढ़ाई में थोड़ी छोटी छोटी सी पकौड़ी जो फूल के हो जाएंगी एकदम बहुत ही ज़्यादा फ्लफी। गैस की फ्लेम को फ्रेंड्स आप यहाँ पर स्लो रखें। आप मुझे बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप फेसबुक पर मेरे पेज को देख रहे हैं तो आप इसे फॉलो करें। देखिए फ्रेंड्स, अब एक स्पून की हेल्प से हम अपनी पकौड़ियों को अलटते पलटते हुए अच्छे तरीके से सेक लेंगे। गैस की फ्लेम को फ्रेंड्स हमें ना तो बहुत ज़्यादा तेज़ रखना है, बहुत ही ज़्यादा स्लो। देखिए अलटते पलटते हमने अपनी पकौड़ियों को सेक लिया है। हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसी तरीके से हम दूसरा बैच भी इसका सेक कर तैयार कर लेंगे। पकौड़ियों को निकाल के रखेंगे अब हम साइड में और यहाँ पे लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे लिया है दो से तीन टेबल स्पून ऑयल। ऑयल के गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक पिंच हींग। हींग के गरम रोस्ट हो जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लिए हैं थोड़े से खड़े मसाले जिसे मैंने हल्का हल्का सा दरदरा कूट लिया है। और अब हम इसे भुनने तक करेंगे वेट और उसके बाद हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून जीरा। जीरे के क्रैकर होने के बाद फ्रेंड्स हम इसमें डालेंगे अपनी ग्रेवी जो कि हमने बनाई थी। जब आप अपना प्याज का पेस्ट कढ़ाई में डालें तो ध्यान रखने वाली बात यह है फ्रेंड्स कि गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल स्लो कर दें और ग्राइंडिंग जार में थोड़ा सा पानी लेकर आप इस पेस्ट में डाल दें और इसे चलाते हुए अच्छी तरीके से भूनें। प्याज और दाल को हमने स्लो फ्लेम पर अच्छे तरीके से भून लिया है। दाल भी हमारी बहुत अच्छे तरीके से भुन चुकी है और प्याज भी। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले। थोड़ी सी हम यहाँ पे डालेंगे हल्दी पाउडर, उसी के साथ हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे डाली है कश्मीरी लाल मिर्च और एक से डेढ़ टेबल स्पून फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे डाला है धनिया पाउडर। अब इन सब चीज़ों को मिक्स करते हुए हम जब तक भूनेंगे जब तक ये अपना ऑयल को रिलीज़ ना कर दें। इसे भूनने में आपको एक से दो मिनट का समय लग जाएगा। देखिए हमारे मसाले भी बहुत अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। इन्होंने अपना ऑयल को रिलीज़ कर दिया और ये हल्के से फ्लफी भी हो गए हैं। जब फ्रेंड मसाले बहुत अच्छे तरीके से भुन जाते हैं तो वो थोड़े से फूल जाते हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे एक सीक्रेट चीज़ जिससे आपकी ग्रेवी मिले बनेगी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लिया है दही। ये दही मैंने तीन से चार चम्मच लिया है जो बिल्कुल भी खट्टा नहीं है। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पे खट्टा दही नहीं लेना। अब फ्रेंड्स गैस की फ्लेम को दही डालते समय आप बंद कर दें। आप जो भी कोई ग्रेवी कभी भी बनाएं तो दही डालते समय गैस की फ्लेम को हमेशा ऑफ कर दें, नहीं तो दही आपका फट जाएगा।
दही ग्रेवी में बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब 30 सेकेंड तक आप इसे ऐसे ही भूनें, बाद में गैस की फ्लेम को ऑन कर दें। और फ्रेंड्स, उसके बाद हम इसमें डालेंगे डेढ़ गिलास पानी, क्योंकि जो मूंग की दाल की पकौड़ी होती है पानी को काफ़ी ऑब्जॉर्ब करती हैं। पानी को डालने के बाद अब हम इसे अच्छे तरीके से करेंगे मिक्स और मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक। नमक को डालने के बाद आप इसे चलाएं और लिड लगाकर कवर कर दें और दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे तरीके से कुक होने दें। देखिए अब हम इसे चेक करते हैं। देखिए हमारी ग्रेवी में बहुत अच्छी तरीके से बॉयल आ चुका है और इसकी कंसिस्टेंसी भी मुझे बिल्कुल ठीक लग रही है। अब फ्रेंड्स हम इसमें डालेंगे पकौड़ी और पकौड़ी डालने के बाद हम इसे एक मिनट तक कुक करेंगे, जिससे हमारी पकौड़ी में जो फ्लेवर है वो अंदर तक आ जाएगा और पकौड़ी बनेगी हमारी सुपर टेस्टी। अब हम इन्हें चेक करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारी पकौड़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है और इन्होंने अपना ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है और कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल ठीक है। अगर आपको यहाँ पर थोड़ा सा पानी कम लगे तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी भी मिला सकती हैं, लेकिन मुझे ये बिल्कुल ठीक लग रही है। अब हम इन्हें बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और उसके बाद फ्रेंड हम इसे करेंगे हरा धनिया डाल के सर्व। इसमें आप डालें हरा धनिया, थोड़ा सा आप इसमें डालें अमचूर पाउडर, क्योंकि फ्रेंड्स हमने इसमें टमाटर का यूज़ नहीं किया है। उसी के साथ हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून अमचूर पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। हमारी सब्जी है सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार। आप इसे रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे फीडबैक में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आपके अपने चैनल Govil's Kitchen को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching.